नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको आप घर पर ही प्राकृतिक lip balm कैसे तैयार कर सकते हैं उसके बारे में जानकारी देने वाली हूँ। अक्सर हम अपने होंठों के लिए lip balm जो होता है उसका यूज़ किया करते हैं। lip balm आपके होंठों को नमी प्रदान करते हैं और उन्हें हाइड्रेट भी रखते हैं। वहीं दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि कभी-कभी जो बाज़ार में मिल रहे lip balm होते हैं ना, उससे हमारे होंठों को नुकसान भी पहुंचता है। ऐसे में दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी कि आप कुछ प्राकृतिक चीज़ों से कैसे खुद ही घर पर lip balm कैसे तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो lip balm है आपको मैं आज बताने वाली हूँ, इनकी सबसे अच्छी बात ये है कि ये किसी के लिए भी नुकसानदायक नहीं है और इनका कोई दुष्प्रभाव भी नहीं पड़ेगा आपके होंठों पर। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की हमारी जानकारी। इसको जानने से पहले बस एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमारी आने वाली जानकारियों को देख सकें और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। इसके साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों। दोस्तों, आज मैं आपको दो lip balm के बारे में बताने वाली हूँ। सबसे पहला जो lip balm है उसमें आपको ज़रूरत होगी मधुमक्खी का मोम या फिर पेट्रोलियम जेली, जो भी आपके पास इजीली अवेलेबल हो। दूसरी चीज़ें हैं दोस्तों, नारियल का तेल, रोज़ एसेंशियल ऑयल और एक छोटा कंटेनर। ओके फ्रेंड्स, सबसे पहले तो एक बड़ा चम्मच मोम या फिर पेट्रोलियम जेली और नारियल तेल की कुछ बूंदों को पिघला लीजिए दोस्तों। दोस्तों, तापमान सामान्य हो जाने पर अब इसमें आप दो से तीन बूंदें रोज़ एसेंशियल ऑयल की भी डाल दीजिएगा। इसे फिर अच्छी तरह से मिलाइए और मिश्रण को एक छोटे कंटेनर में डाल दीजिए। मिश्रण को कुछ समय के लिए सेट होने दीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, और इसे पूरी तरह ठंडा होने के बाद ही इसका उपयोग कीजिएगा दोस्तों। बस दोस्तों, आपका पहला homemade lip balm बनकर तैयार है। दूसरा जो lip balm है उसमें आपको ज़रूरत होगी मोम या फिर पेट्रोलियम जेली की ही, कोको मक्खन की, मीठा बादाम का तेल, शहद और छोटे कंटेनर की। दोस्तों, सबसे पहले तो एक बड़ा चम्मच मोम या फिर पेट्रोलियम जेली, आधा चम्मच कोको बटर और चार चम्मच मीठा बादाम का तेल ले लीजिए और फिर उन्हें मध्यम आंच पर गर्म कीजिएगा दोस्तों। एक बार जब मोम पिघल जाए ना, तो इसे आंच से उतार लीजिए और स्वाद के लिए एक चम्मच भी मिला लीजिए शहद को। ओके फ्रेंड्स, अब फिर से सभी सामग्रियों को अच्छे से मिलाने के बाद मिश्रण को थोड़ी देर के लिए गर्म कीजिएगा दोस्तों। बाद में आवश्यक तेलों की कुछ बूंदें भी जोड़ दीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, एक कंटेनर में इसे भी, इस घोल को भी डाल दीजिएगा और फिर इसे ठंडा होने दीजिएगा। बस दोस्तों, आपका दूसरा homemade lip balm भी बनकर तैयार है। आप इसे भी घर पर ट्राई ज़रूर करके देखिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी। आपको यह अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा हमको, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। और अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।